Hello friends, welcome back to FabMom. आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि हम D I Y handbag organizer कैसे बना सकते हैं। ये बहुत ही इजी है और अगर आप इस तरीके का कोई भी पर्स यूज़ करते हैं हम, तो आपने देखा होगा कि इसमें जनरली एक या दो कंपार्टमेंट होते हैं और एक स्मॉल पॉकेट होता है इसके अंदर। कभी कभार आपको इसके साथ इस तरीके के की पॉकेट्स भी मिल जाएंगे, पर हम सारी चीज़ें अगर इसके अंदर रखते हैं तो बहुत ही मैश हो जाता है और हमें बहुत ही प्रॉब्लम होती है फिर कोई भी चीज़ ढूंढने के लिए। अपनी सारी एसेंशियल थिंग्स आप इसके अंदर ऑर्गेनाइज़ करके रख सके, इसके लिए हम यहाँ पे D I Y handbag organizer बनाने जा रहे हैं। So let's get started. लिए आपको इस तरीके का एक कोई भी शॉपिंग बैग चाहिए। इसके ऊपर मैंने थ्री इक्वल पार्ट्स कर दिए हैं और इसको मैंने पेन से मार्क कर दिया है यहाँ पर, आप देख सकते हैं। अब ये जो हमने मार्क किया है यहाँ से हम बैग को फोल्ड करेंगे ताकि हमें हमारे कंपार्टमेंट्स मिल जाए बैग ऑर्गेनाइज़र के लिए। आपको इस तरीके से इनसाइड आउट इसको फोल्ड करना है। Then again do it the same procedure. यहाँ से इसको पकड़ के आप फिर इसको वापस फोल्ड कीजिए तो आपका जो फोल्ड है वो निकलेगा नहीं। हमारे पास यहाँ पे थ्री कंपार्टमेंट्स रेडी हो गए हैं। अब हमारी ऑर्गेनाइज़र की साइड्स को हम फेविकॉल से या फैब्रिक ग्लू से या तो आप हॉट ग्लू गन भी यूज़ कर सकते हैं। इससे हम इसके कॉर्नर्स को स्टिक कर देंगे ताकि फिर ये निकले नहीं। Same procedure on the second side. अभी हम वापस पेन लेके हमारे कंपार्टमेंट्स के अंदर मार्क कर देंगे, जिसके आपके जो भी एसेंशियल थिंग्स है उसके हिसाब से आप ये कंपार्टमेंट्स बनाए। मैंने यहाँ पे फर्स्ट में थ्री पॉइंट्स किए हैं तो यहाँ पे मुझे फोर पॉकेट्स मिल जाएंगे। अब ये इसको मैं अंदर से ग्लू से स्टिक कर दूँगी।
आप देख सकते हैं यहाँ पे फोर पॉकेट्स रेडी हो गए। तो हमारी जो भी छोटी छोटी चीज़ें होती है इसके अंदर हम रख सकते हैं। इसके बाद मैं सेकंड पॉकेट में यहाँ पे दूसरी साइड पे थ्री पॉकेट्स बनाऊंगी। तो मैं यहाँ पे टू दो बार मार्क करूँगी बीच में और ये पॉकेट्स थोड़े से बड़े होंगे। और ये जो बीच वाला मेन कंपार्टमेंट है यहाँ पे मैं पे मैं सिर्फ दो कंपार्टमेंट बनाऊंगी। तो मैं सिर्फ एक बार ही मार्क करूँगी क्योंकि ये कंपार्टमेंट्स मुझे बड़े चाहिए जिसके अंदर हम वॉलेट या कोई बड़ी चीज़ रख सकते हैं। आप ये सारे पॉकेट्स अपने चीज़ों के हिसाब से बना सकते हैं। So let it dry for few minutes. आपको यहाँ पे ग्लू का यूज़ नहीं करना है तो आप इस तरीके से सेफ्टी पिंस का यूज़ कर सकते हैं। पेन से मार्क कर दीजिए अपनी पॉकेट्स को और फिर सेफ्टी पिंस यूज़ कर सकते हैं या तो स्टेपलर भी यूज़ कर सकते हैं। ऐसे ही आपके पर्स के अंदर चला जाएगा तो ये दिखने वाला है नहीं किसी को। तो आप इस तरीके से भी अपने पॉकेट्स रेडी कर सकते हैं। इसका एक ये फ़ायदा है कि आपको जब भी अपने पॉकेट्स की साइज़ छोटी या बड़ी करनी है तो आप कर सकते हैं इससे। अब हम अपनी सारी ही सामान इसके अंदर रख देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक एक करके सारी चीज़ें हम एक पॉकेट्स में डाल देंगे। हैंडबैग एसेंशियल थिंग्स चेक करने के लिए मेरी वीडियो चेक कर सकते हैं जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। अब देख सकते हैं सारा ही सामान आ गया है। अब ये ऑर्गेनाइज़र को आपको सिर्फ अपनी बैग में रखना होता है और आपको सारा सामान इजीली मिल जाता है। अगर आपको हैंडबैग चेंज भी करना है विद इन अ मोमेंट ये चेंज कर सकते हैं। आपको सिर्फ ऑर्गेनाइज़र निकाल के दूसरे बैग में डालना होता है। So I hope you like this video. If you like it then please do subscribe our channel for more new videos and don't forget to like, share and comment. Thank you so much for watching.